हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Ramneer Classes में। प्रवाह दो ब्रिज कार्यपुस्तिका गणित कक्षा छः सात के कार्यपत्रक हम हल कर रहे हैं। कार्यपत्रक सत्तर तक हम हल कर चुके हैं। इस वीडियो में आप देखने वाले हैं कार्यपत्रक इकहत्तर का हल, जो दे रखा है प्रश्न संख्या 85 यानी पेज नंबर पिचासी पर। दक्षता है दशमलव भिन्न की संक्रियाओं को समझ पाना। दिए गए पांच प्रश्न को हम पूरा हल करेंगे। वीडियो को पूरा देखें, लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। क्वेश्चन नंबर एक है, जोड़ करें क चार दशमलव पाँच चार पाँच और दो दशमलव चार छः छः। इसको हमें जैसे, जैसे हम साधारण जोड़ करते हैं वैसे ही जोड़ लगानी है। उत्तर आ जाएगा इसका सात दशमलव ज़ीरो एक एक। ख है पाँच दशमलव ज़ीरो तीन छः और चार दशमलव ज़ीरो दो एक। तो साधारण सी जोड़ है, छः और एक सात, तीन और दो पाँच, जीरो का जीरो, दशमलव का दशमलव और पाँच और चार नौ। आपको मैंने पहले ही बताया जैसे हम साधारण जोड़ करते हैं बिल्कुल उसी तरह इस जोड़ को आपको करना है, बिल्कुल भी घबराने की बात नहीं है। ग है आठ दशमलव दो नौ तीन प्लस दो दशमलव चार तीन नौ, उत्तर आ जाएगा दस दशमलव सात तीन दो। घ है नौ दशमलव दो चार दो सात चार और एक दशमलव तीन दो नौ, इसको जोड़ेंगे हम दस दशमलव छः ज़ीरो तीन आ जाएगा। आगे देखिए क ख ग घ हो गया है, ण में देखते हैं तीन दशमलव दो एक ज़ीरो और दो दशमलव एक दो दो को जोड़ना है, उत्तर आ जाएगा पाँच दशमलव तीन तीन दो। च में देखिए पाँच दशमलव आठ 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 और शून्य दशमलव दो तीन एक को जोड़ेंगे, उत्तर आ जाएगा छः दशमलव एक एक नौ। तो ये इस प्रकार हमने पहला प्रश्न कर लिया है। दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, घटाव करें, यानी हमें घटाना है, ऊपर दी गई संख्या से नीचे दी गई संख्या को घटाना है। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरे का पहला, आठ दशमलव सात पाँच दो माइनस पाँच दशमलव ज़ीरो तीन एक, या घटाएंगे तो जैसे हम नॉर्मल सब्सट्रैक्शन करते हैं यानी साधारण बाकी करते हैं वैसे ही इसको भी घटाना है, उधर आ जाएगा तीन दशमलव सात दो एक। आगे देखिए छः दशमलव तीन चार पाँच में दो दशमलव एक दो नौ को घटाएंगे तो उत्तर आएगा चार दशमलव दो एक छः। अगला है दो दशमलव नौ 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 और एक दशमलव आठ आठ सात घटाकर हमें प्राप्त होगा एक दशमलव एक एक दो। अगला देखिए तीन दशमलव सात दो ज़ीरो और एक दशमलव नौ आठ दो को घटाना है, उत्तर आ जाएगा एक दशमलव सात तीन आठ। आगे है चार दशमलव सात एक सात और दो दशमलव ज़ीरो तीन एक को घटाएंगे, उत्तर आ जाएगा दो दशमलव छः आठ छः।
च है आठ दशमलव दो ज़ीरो ज़ीरो माइनस सात दशमलव ज़ीरो ज़ीरो एक, आंसर आ जाएगा एक दशमलव एक नौ नौ। तो इसी प्रकार दूसरा प्रश्न भी हो गया। तीसरा देखिए, नीचे दिए गए दशमलव बिंदुओं को गुणा करें। गुणा करना भी बहुत ही आसान है। ज़ीरो दशमलव पाँच गुणा दो, तो आप कैसे करेंगे देखिए ज़ीरो पॉइंट पाँच, इसमें हम इस तरह साधारण गुणा भी कर सकते हैं, पाँच दूनी दस। अब एक के बाद दशमलव है तो एक के बाद दशमलव लगा दीजिए, तो एक पॉइंट ज़ीरो यानी एक उत्तर आ जाए। दूसरा है ज़ीरो पॉइंट पाँच गुणा ज़ीरो पॉइंट तीन। अब देखिए ज़ीरो पॉइंट पाँच गुणा ज़ीरो पॉइंट तीन गुणा करेंगे तो पाँच दिया तीन पंजे पंद्रह आएगा। तो यहाँ देखिए एक संख्या ऊपर वाली और एक संख्या नीचे वाली, ये दोनों में दशमलव यानी एक दो के बाद दशमलव, एक दो के बाद दशमलव, आगे कुछ नहीं है तो आप ज़ीरो लगा सकते हैं। तो उत्तर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट एक पाँच। ग है एक पॉइंट दो गुणा तीन पॉइंट पाँच, उत्तर आ जाएगा चार पॉइंट दो। आगे देखिए इसी में घ में ज़ीरो पॉइंट दो पाँच गुणा ज़ीरो पॉइंट तीन सात, उत्तर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नौ दो पाँच। आगे देखिए ज़ीरो पॉइंट पाँच ज़ीरो गुणा ज़ीरो पॉइंट तीन ज़ीरो, उत्तर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट एक पाँच। च में है दो पॉइंट तीन सात गुणा ज़ीरो पॉइंट दो पाँच, उत्तर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट पाँच नौ दो पाँच। इस प्रकार ये तीसरा प्रश्न भी हो गया है। चौथे प्रश्न को देखिए, नीचे दिए गए दशमलव बिंदुओं का भाग करें, ज़ीरो पॉइंट छः भागे ज़ीरो पॉइंट दो। तो देखिए भाग कैसे होगा, ज़ीरो पॉइंट छः बटा करना है ज़ीरो पॉइंट दो। अब देखिए ये भी एक के बाद दशमलव है, ये भी एक के बाद दशमलव है, नीचे का दशमलव उड़ेगा तो ऊपर लगेगा और ऊपर का उड़ेगा तो नीचे लगेगा। ज़ीरो से ज़ीरो कटा, दो एकम दो और दो तिया छः, तो उत्तर आया तीन। इसी प्रकार आगे करेंगे हम ज़ीरो पॉइंट दो पाँच भागित ज़ीरो पॉइंट पाँच। अब देखिए ऊपर दशमलव उड़ाया, ठीक है, तो पीछे दो संख्या थी तो दो ज़ीरो लगा दीजिए या गुणा एक करके लगा दीजिए। नीचे एक उड़ाया तो ऊपर एक ही लगेगा क्योंकि नीचे एक ही संख्या थी, तो एक जीरो से एक जीरो कट गया। तो हमें पच्चीस बटे पचास करना है तो आएगा ज़ीरो पॉइंट पाँच, उत्तर आ गया ज़ीरो पॉइंट पाँच। ग देखिए ज़ीरो पॉइंट दो आठ भागित ज़ीरो पॉइंट चार, उत्तर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट सात। घ है पाँच सौ बारह भागित ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो आठ। अब इसको ऐसे भी कर सकते हैं, देखिए पाँच सौ बारह बटे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो आठ। तो अब देखिए दशमलव उड़ाया, गुणा कर देंगे एक से एक और दो संख्या का दो जीरो, तो ये पाँच सौ बारह गुणा सौ बटे आठ कर सकते हैं। तो इसको आप काट के देखिए, दो के पार्ट से दो दुन सॉरी चार दूनी आठ, और दो दूनी चार, दो पंजे दस और दो छंग बारह। फिर वापस काटिए, चार एकम चार, छः चौक चौबीस और चार चौक सोलह, चौंसठ और पीछे सौ है तो चौंसठ सौ उत्तर आ जाएगा। आगे देखिए तीन सौ साठ भागित जीरो पॉइंट एक दो, उत्तर आ जाएगा तीन हज़ार। अगला है चौबीस पॉइंट दो ज़ीरो भागित ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच, उत्तर आ जाएगा चार सौ चौरासी। पांचवा प्रश्न देखिए, रिक्त स्थान की पूर्ति करें। जीरो पॉइंट चार आठ एक सात गुणा सौ, उत्तर आ जाएगा अड़तालीस दशमलव एक सात जीरो। ख है एक सौ सत्रह दशमलव चार आठ भागित दस बराबर ग्यारह दशमलव सात चार आठ। ग है एक सौ चौवालीस भागित दस बराबर चौदह पॉइंट एक, चौदह पॉइंट चार। घ है लिखेंगे ज़ीरो पॉइंट छः एक तीन छः आठ गुणा सौ बराबर इकसठ पॉइंट तीन छः आठ। आगे देखिए बारह पॉइंट एक पाँच गुणा सौ बराबर बारह सौ पंद्रह। च में है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो दो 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 गुणा सौ बराबर दो पॉइंट दो दो। तो इस प्रकार हमने ये पांच प्रश्न कर लिए हैं। पेज नंबर पिचासी पर कार्यपत्रक हमारा इकहत्तर पूरा हुआ। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। धन्यवाद।